ऐसे हैं दोस्तों आप सब मैं हूँ आपका दोस विनाय मिश्रा, continue करते हैं अपने प्रीवियस वाले वीडियो को अपना थर्ड पार्ट देखने हैं कोश्चन सीरीज का, तो पहला कोश्चन अपने पास गेट एक्जाम का कोश्चन है, बहुत ही शांदार कोश्चन है ये भी देखें, consider the time, T1, T1 यहाँ पर time दिया है, taken for the single instruction on a pipeline CPU, T1 जो time है, वो pipeline की case का है, और जो T2 time है, वो non-pipelining के case में है, तो अपने कोई ये पूछा है कि इन में से कौन सा relation क्या है, सही है, ठीक है, क्या T1 less than equal to T2 होगा, क्या T1 greater than equal to T2 होगा, क्या T1 less than T2 होगा, या फिर D option हो जबर्दस है, non-pipelining तो बकवास है, इसलिए pipeline के case में कम time लगता होगा, इसका मतलब T1 हमेशा less होगा T2 के comparison में, ऐसा आप सोच सकते हो, या पिर T2 equal भी हो सकता है किसी एक standard case में, ऐसा आप सोच रहे होगे, तो अगर आपका thinking ऐसा है, तो बिल्कुल सही thinking है, लेकिन ये most common गलत answer है, क्यों ये most common गलत answer है, क्यों भाईया question में यहाँ पे एक चीज लिखा हुए single instruction, तो मैं आपको बताया था, pipeline जबर्दस कब वर्द करता है, bigger program के लिए, जितने ज़ादा instruction होगे, उसके लिए pipeline बहुत ही जबर्दस है, लेकिन एक ही instruction में, आप खुदी सोच के देख होगा ही नहीं, तो महां लेते हैं, हर एक stage का जो time है, one second है, तो चार सेकेंड लग गया हम लोगा, ठीक है, लेकिन, अगर मैं pipeline के case में बात करूँ, तो वहाँ पे अपने buffer delay को भी add करना होगा, तो भाईया ये तो obviously चार सेकेंड से ज़ादा आएगा, तो इसका मतलब क्या, इसका मतलब, एक instruction के लिए, हमेशा ध्यान रखना, time of non-pipelining जो होता है, वो हमेशा कम होगा, as compared to time of pipelining, और equal भी हो सकता है, ठीक है, t1 से हमेशा क्या होगा, कम होगा, तो इस तरीके से मैं बोल सकता हूँ, time of non-pipelining is always less than equal to t of p, कब, जब मेरा एक ही instruction होगा, तब, आपको इस question a और c नहीं होगा, इसका answer, आप समझ जोगे, और d तो भाईया बकवास कर रहे, t1 is t2 plus time taken for instruction fetch cycle, ऐसा कुछ नहीं होता, ठीक है, बहुत बढ़िया, दूसरा एक बहुत ही शांदार question है, यहाँ पर ऐसे type के बहुत सारे gate exam में question आते हैं, यहाँ पर अपने को space time diagram बनाना होता है, in order to execute, 5 instruction को execute करना है, fetch, decode, execute, or write, तो अपने को बताना है, total number of clock cycle कितना लगेगा, यह अपने को बता रहा है कि भाईया, इसको इतना cycle लगता है, इसको इतना clock cycle लगता है, इसको इतना लगता है, तो ऐसे question को कैसे करें, तो आपको सबसे easiest approach बता रहों, किस तरीके से क जलती कभी नहीं होगी, देखो यह इस type का आपको diagram दिया होगा, आप इस तरीके का एक diagram बनाओ, यह इतना अजीब type का क्या बना दिये है, यह साप 3D type का, तो आपको कुछ नहीं करना है, बहुत simple है, option में आपको जितने भी cycle पूचा है, जैसे यहाँ पे अगर आपको question में आपको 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 आगे भी बनाना पड़ जाए, तो एकदम ऐसा नहीं कि line खीचते जा रहे हैं, गेट exam में और time pass के जा, ऐसा कुछ नहीं करना है, एकदम जल्दी से करना है, यहाँ पे क्योंकि में को बता है 15 में answer खता हो जाएगा, तो मैं 15 के बाद नहीं लि तो इसको रोज में लिख लिए, इसको column में लिख लिए, ठीक है, अब देखो, एक एक करके चलते हैं, सबसे पहले यहाँ पे fetch को एक cycle लग रहा है, decode को दो लग रहा है, इसको एक लग रहा है, तो भईया, एक एक अपन लिख दिए, fetch को एक, decode को दो, execute को एक और write को एक, ठीक है बहुत बढ़िया उसके बाद उसके बाद अगली बार जब second instruction आएगा तो pipe lining का अपने को use करना है तो ये एक ले रहा है ये दो ले रहा है ये दो ले रहा है ये एक ले रहा है ठीक है तो देखो जो अपना fetch instruction है ना क्या वो यहाँ पर से चालो हो सकता है भाईया कैसे हो सकता है ये वाला अभी तो busy है ये वाला stage क्या है अभी अपना busy है ये वाला अभी अपना busy है यहाँ पर से fetching नहीं हो सकता इसका मतलब क्या मैं आपको सीधा shortcut बताता हूँ आपको एकदम confuse होनी की जरुवत नहीं है आप उपर देखना उपर वाले just उपर वाले room में है अगर में को यहाँ पर क्या टालना है लगातार f, d, e і इस तरीके से stages ढालने है तो उपर देखना आप f के नीचे f नहीं लिख सकते ये आप बस ध्यान रखनां लेकिन f के नीचे f नहीं, e के नीचे e नहीं और w के नीचे w नहीं होगा ये बस आप ध्यान रखना तो नहीं करसकता हूं, क्यों। कि उपर में decode लिखा हुआ है, यहांपे क्या करके, stall cycle का मतलब होता है, कोई भी operation perform नहीं करना है, stall cycle स्टोपने लगा दिये, तो अपना decode यहांपा से चालोगा, देखो केसे करेंग इसको, देखो, दो बार सबसे पहले fetch, यहाँ पर से चालू कर सकता हूँगा, नहीं कर सकता हूँगा, यहाँ पर से कर सकता हूँगा, नहीं कर सकता हूँगा, ठीक है, यहाँ पर से अपनी कर देना ना, क्योंकि यह यहाँ पर यह अभी तक के busy है, ठीक है, यह यहाँ पर से खाली हो cross मार दिये, stall लगा दिये हैं, थीक हैं, उसके आज फिर यह क्या हो गाँ गए, EEE, 3 बार execute मारे है, फिर 2 बार write कर दिये, ठीक हैं, वैसी अगली बार अपने को यह darle 裂 करने बोला है, 3 बार decode करने बोला है, 2 बार execute करने बोला है, और 1 बार write करने बोलाएं, तो यहाँ पर से अपन चालू नहीं कर सकते हैं, चीक है, उसके यहाँ पर से चालू कर सकते हैं, नहीं कर सकते हैं, यहाँ पर से करेंगे, बिल्कुल करेंगे, यहाँ पर से डिकोड कर सकता हूं किया, नहीं कर सकता, यहाँ पर क्रॉस लगा देंगे, स्टॉल cycle लगा देंगे, उसके आद्ट पर यहाँ पर रजी कोड़ कर शकते हैं, नहीं कर सकते हैं, क्योंकि ऊपर राज रिखा हुआ बर यहाँ इक्जक्यूट मैं आपको सबसे easiest approach बता हूँ और ऐसा आपको table बनाने में इतना ताइम नहीं लगेगा यह बस मैं आपे line line इसले बना दिया हूँ ताकि आप यहाँ पे confused नहीं हो बाकि आप जल्दी जल्दी एकदम लिखके इसको कर सकते हो बहुत बढ़ी है आगे बढ़ते अगला question देखे देखे same as it is वही question है बिल्कुल वही काम करना है आपको सबसे पहला part में यहाँ पे आपको वही निकालना है कितने cycle लगेंगे यह पूरे instruction को complete करने के लिए तो बाईया कुछ नहीं और दूसरे part में आपे speed up निकालना है speed up कैसे निकालते है बाईया tn upon tp से निकालते है तो यहाँ पे 12 cycle लगेंगे यह आप निकालके देख लेना answer में आपके समने draw भी कर दिया हूँ यह आप देख लेना ठीक है तो अपने को यहाँ पे total pipeline के case में कितने cycle लग गए 12 cycle लग ठीक है बहुत बढ़िया और दूसरी बार में non-pipelining के case में निकाल लो कितना clock cycle लगे है कै किसे निकालेंगे उसको वह यह कुछ नहीं इनको बस add मार दो 1-3-1-2 यह पहले वाले के लिए दूसरा ले instruction के 2-1-2-1 यह कर दिये तीसरा ले के लिए यह प्लस किये चौतिय वाले के लिए यह प्लस करना है तो यह प्लस कर दोगे तो इतने instruction आपको non-pipelining के case में लगे ह इतने clock cycle अपने को pipeline के case में लग रहा है दोनों का ratio ले लोगे speed up आपके सामने होगा आपको idea समझ में आए किस तरीके से कर रहे है बहुत बढ़िया यह आपको समझ में आ गया आगे बढ़ते हैं हम लोग question देखते हैं बिल्कुल as it is ऐसा question अपने पहले भी कई बार solve कर चु तो यह tn आ जाता है और tau p कैसे निकालते हैं तो भईया max को delay के साथ add कर दो तो यह आ जाता है tp तो बस formula में तो put करना है और क्या करने है एकदम simple सी बात है ठीक है आगे बढ़ते हैं हम लोग question अगला question देखते हैं बिल्कुल वैसे ही question है फिर से वही चीज है बस थोड़ा है यहाँ पर क्या twist and turn किया है देखो यहाँ पर यह बोल रहा है कि for loop यहाँ पर से दोड़ा दिया है और i equal to 1 से लेके i less than equal to 1000 मतला 1000 अपने पास instruction है ठीक है i plus plus मा रहा है चारो instruction को दोड़ाना है और output बताना है i2 के लिए जब i का value 2 हो जाए ठीक है इसे करेंगे देखो i equal to 1 के लिए चारो cycle चलेंगे अपने ठीक है यह चारो execute होंगे i1, i2, i3 और i4 ठीक है और उसके अद i equal to 2 के लिए आपका यहाँ पर किस के लिए निकालना है i2 के लिए कितना number of clock cycle लग जाएगा तो सिर्फ i1 और i2 चलेगा यह आपको इस तरफ लिखना है और right side में आप इस त है तो यहाँ पर 2 बार S1 दोड़ा दिया एक बार S2 चलाना है तो यहाँ पर चला सकता हूं क्या है नहीं चला सकता हूं stall लगा दिये एक बार S3 चलाना है दो बार S3 चलाना है एक बार S4 चलाना है उसके पर एक बार S3 चलाना है यहाँ से चालू नहीं कर सकता है यहाँ पर से चालू करूँगा तो S1 यहां पर से चला दिया, ठीक है दो बार S2 चलाना है तो यहांपठ से चैलू नहीं कर सकता, यह stall लगा दिया, दो बार S2 चला दिया, उसके अपर एक बार S3 चला दिया, और दो बार S4 चलाना है, वो भी कर दिया पन, फिर S4 के लिए same वैसे ही दो बार इसको चलाना है S1 को चलाना है यहाँ पर से S2 चालू नहीं कर सकते हैं यहाँ पर से चालू किये दो बार S3 चला है और एक बार S4 चला है वैसे ही फिर से उपर से चालू करेंगे S1 के लिए फिर से S1 अपने को एक बार चलाना है तो यहाँ पर से चालू नहीं कर सकते हैं यहाँ पर से करेंगे S1 चालू तीन बार फिर S2 को चलाना है यहाँ पर से नहीं कर सकते हैं लेकिन यहाँ पर से कर सकते हैं क्योंकि उपर में सेम नहीं है तीन बार S2 को चला दिये, S3 को एक बार चलाना है, S4 को एक बार चलाना है लास राइटू के लिए दो बार देखो, यहां पर क्या है, S1 चलाना है, दो बार तो S1 को यहां पर से नहीं चला सकते, दो बार S1 चला दिया, उसके आद फिर S2 को अपने को एक बार चलाना है करना ठीक है बहुत ही इजी है बहुत ही सिंपल आगर आपको यह समझ में आ गया है तो आप विदिन सेकेंड्स इसको कर लोगे ठीक है तीस सेकेंड्स आदा आपको टाइम नहीं लगेगा आगे बढ़ते हम लोग लिकुल सेम वैसा ही गेट एक्जाम का कोश्चन है यह मैं आ आप खुझ से एक बाब बना के देखना आपसे जरूर बन जाएगा यहाँ पर मैं सॉल्यूशन भी लिख दिया हूँ ठीक है और आप चाहो तो एकदम फूल पत्ती लगा के इसको सौल कर सकते हो लेकिन एकदम जल्दी से आपको सौल करना है ठीक है आपको आडिया सवन मे तो इस वीडियो के लिए इतने है रखते हो मिलता हूँ अपने अगले वीडियो में थैंक यू